bihar shikshak भर्ती का दूसरा चरण शुरू हो गया है। 10 नवंबर से अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन व शुल्क जमा करने वाले अभ्यर्थियों के लिए आज से आवेदन के लिए लिंक उपलब्ध हो जाएगा। इसमें अभ्यर्थियों को रजिस्ट्रेशन में दर्ज सूचना से संबंधित प्रमाण पत्र अपलोड करने होंगे। आवेदन में ग्रेजुएशन, सीटेट, एस्टेट आदि के सर्टिफिकेट अपलोड करने होंगे। दरअसल बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से आयोजित bihar shikshak भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण का ऐलान 3 नवंबर को ही कर दिया गया था, जिसमें कहा गया था कि अभ्यर्थी रजिस्ट्रेशन करने के बाद 10 नवंबर से अपना फॉर्म भर सकते हैं। ऐसे में रजिस्ट्रेशन के समय अभ्यर्थियों की व्यक्तिगत योग्यता व अर्हता से संबंधित जानकारी मांगी गई है। इसके बाद परीक्षा शुल्क का लिंक प्राप्त होगा। यह दोनों प्रक्रिया 5 नवंबर से प्रारंभ है। इसके बाद अब 10 नवंबर यानी आज से आवेदन के लिए लिंक उपलब्ध हो जाएगा। इसमें अभ्यर्थियों को रजिस्ट्रेशन में दर्ज सूचना से संबंधित प्रमाण पत्र अपलोड करने होंगे। आवेदन में स्नातक, स्नातकोत्तर, सीटेट, एस्टेट आदि के सर्टिफिकेट अपलोड करना है। तीनों चरण की प्रक्रिया पूरी होने पर ही आवेदन को पूर्ण माना जाएगा। शुल्क जमा कर अभ्यर्थी आवेदन प्रक्रिया को कतई पूर्ण नहीं माने। तीनों चरण की प्रक्रिया पूरी करने पर ही वह परीक्षा में शामिल होंगे। तो वहीं आपको बता दें कि 2023 की एस्टेट में क्वालिफाइड अभ्यर्थियों को सर्टिफिकेट अभी जारी नहीं किया गया है। ऐसी स्थिति में आयोग ने स्पष्ट किया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से अभ्यर्थियों को आवंटित यूनिक आईडी अपलोड करेंगे। सर्टिफिकेट प्राप्त होने पर अभ्यर्थियों को आगे की प्रक्रिया की जानकारी दी जाएगी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति किसी भी परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों को यूनिक आईडी आवंटित किया जाता है। यदि कोई परीक्षार्थी एक से अधिक परीक्षाओं में शामिल होते हैं तो उनका यूनिक आईडी सभी परीक्षाओं में एक ही होगा। जी हाँ, Teacher बहाली के दूसरे चरण के लिए आज से फॉर्म भरे जाएंगे। जी हाँ, bihar shikshak भर्ती का दूसरा चरण शुरू हो गया है। 10 नवंबर यानी आज से अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का शुल्क जमा करने वाले अभ्यर्थियों के लिए आज से आवेदन के लिए लिंक जो है वो वेबसाइट पर अपलोड हो जाएगा। इसमें अभ्यर्थियों को रजिस्ट्रेशन में दर्ज सूचना से संबंधित प्रमाण पत्र अपलोड करने होंगे। आवेदन में ग्रेजुएशन, सीटेट, एस्टेट आदि के सर्टिफिकेट अपलोड करना बेहद ज़रूरी है। दरअसल बिहार लोक सेवा आयोग के तरफ से आयोजित bihar shikshak भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण का ऐलान 3 नवंबर को ही कर दिया गया था, जिसमें कहा गया था कि अभ्यर्थी रजिस्ट्रेशन करने के बाद 10 नवंबर से अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो आज से लिंक जनरेट कर दिया गया है, आज से तमाम अभ्यर्थी फॉर्म भर सकते हैं।